दोस्तों, क्या आप अपने Google Pay से अपने bank account को आप हटाना चाहते हैं? जो यहाँ पर आपने bank account ऐड करके रखा है उस bank account को हटाना चाहते हैं, तो कैसे आप अपने bank account को हटा सकते हैं, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार bank account को कैसे Google Pay से रिमूव किया जाता है, यानी कि हटाया जाता है। सबसे पहले क्या करना है कि आपको यहाँ पर मिलेगा प्रोफाइल, आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मिलेगा bank account, आपको bank account पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका वो bank account आ जाएगा जो bank account यहाँ पर आपने ऐड किया होगा। अपने bank account पर क्लिक करना है। जैसे अपने bank account पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपका bank account आ जाएगा। अगर आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। आपको अपना bank account हटाना है। हटाने के लिए आपको यहाँ पर करना क्या है कि आपको यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएगा रिमूव अकाउंट, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपका bank account यहाँ से हट जाएगा। अभी आपको देखने को मिलेगा कि हमारा bank account हट गया है। अगर बाई चांस यहाँ से आपका bank account हटता नहीं है, यानी कि आपका bank account यहाँ से नहीं हट रहा है, तो एक बार यहाँ पर आपको देख लेना है कि हो सकता है कि आपके यानी कि आपके यानी कि Google Pay में कोई ऑटो प्ले यानी कि जो आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक पेमेंट सेटिंग होता है, अगर आपने ऑटोमेटिक पेमेंट सेटिंग चालू करके रखा होगा तो सबसे पहले आप उसे बंद कर दीजिए, फिर अपने Google Pay से अपने bank account को हटा दीजिए, आपका bank account हट जाएगा। अगर फिर भी नहीं हटता है तो आपको यहाँ पर जाना होगा अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद अपने Google Pay को अपडेट करिए। अपडेट करने के बाद bank account हटा दीजिए, आपका bank account हमेशा के लिए हट जाएगा, यानी कि यहाँ से आपका हट जाएगा। अगर बाई चांस फिर भी ना हटे तो कभी-कभी Google Pay में आपका सर्वर डाउन हो जाता है, तो एक घंटे या दो घंटे का इंतजार करना है। उसके बाद आपके Google Pay से आपका bank account हट जाएगा। और नया bank account ऐड करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके अपना नया bank account यहाँ पर ऐड कर सकते हैं।